है गाइस गुर्मॉर्णिंग वेल्कम टू मैं आदर वीडियो मैं आज दल्मुनी जा रहा हूं मेरा भाई का घर में मेरा देदी का जो इंविटेशन काड है तो उसका कभर नहीं है तो उसी को लाने के लिए जा रहा हूं तो गाइस चलते आप लोगों जगा दिखाते दिखाते जाओंगा बहुती मजा आने वाला है चली है मैं साइकल में हूं बहुती स्पीड में जा रहा हूं और कुहां से ठंडा भी लग रहा है तो मैं डबल सुटर पहिन के जा रहा हूं सुगा इस दर में देखिए ट्रा रहा है एक सुगा में ही काम करने के लिए जाते हैं वह लोग इतना ठंडा है फिर भी सुगा इस ट्रेक्टर को पार होने देते हैं उसके बाद कंटिन्यू करेंगे जरनी आइस ट्रेक्टर पार हो गया है दो ट्रेक्टर था तो हम जाते हैं कुछ दिखाई भी नहीं दे रहा है आगे बहुत एक हुआ से सो गाइस हम बहुत दूर आगे हैं टावर जो है मैं आपको दिखाया था पहले ही वह टावर कहां पहुच गए है तो गई चलते हैं और इस तरब देखिए यह जो लकड़ी साब बहुत दिन में ही लाया था अभी तक इंसान लोग लेके नहीं गया है इसको वहां पार धेर साला पाड़ा है सो गाइस मैं नादी पहुंच गया हम देखिए कुछ ज्यादा दूर नहीं है पानी देखिए बहुत थांड़ा है यहां पर और साइकाल को हमको उठा के पार करना है क्योंकि भीग जाने से मेरा फिर प्रब्लम हो जाएगा सो गाइस देखिए पुरा फ्रीज हो गया है पानी ठंड़ा से घुसने कभी मन नहीं कार रहा है पर क्या करूं जाना पड़ेगा इदर सूरज भी नहीं निकला है अभी तक गाइस मैं नादी पार कार लिया हूँ पानी बहुती ज़्यादा था मेरा सूर भी भींग जा रहा था डलल टाइप वळा बालू भी था पेर घुस जा रहा था उपर से मेरा उपर में लोड था जो कि साइकिल को में उठाया था लेकिन नहीं भींगा तो हम चलते हैं यहां का रास्ता जो है ब्लोक हो गया है तो बालू में ही ठेल ठेल के जाना पर रहा है आमको यह ट्रैक्टर का कुछ लीख है लेकिन इसमें ठेलना पर रहा है आमको बहुत सो गाइस यह बालू एरिया को में क्रोस कर लिया फाइनली यहां देखिया बहुती सुन्दर लाग रहा है यह रस्ता ऐसा लाग रहा है कि जो कि मूवी में दिखता है न वह इसा ही लाग रहा है बहुती सुन्दर नाजा रहा और यह समय में सुरज भी उग गया यहां पर दे देखिए कि इस तरह से घास का कलर भी बदल गया है और इस तरह देखिए बास का ज़ाड़ी है कुछ यहाँ पर तो बहुत ही अच्छा सोगाइस हम चलते हैं फिर से मैं बागान एंटर कार लिया हूँ जो कि इसका पत्ता को काट दिया गया है आगे में नला है हमको रुखना पड़ेगा फिर से वहाँ पर यह बागान का रास्ता जो है इसमें इसी ही होता है गड़ा दीपा नला साप रहता है तो हो गया गाइस मैं सोचा कि उतरना पड़ेगा लेकिन हमको उतरना नहीं पड़ा क्योंकि वह रास्ता ठीची था इस तरफ देखिए यहां पर छोटा-छोटा चा का पौधा लागया गया है जो कि बहुत ही जल्ट बढ़ जाएगा और इसको कल्टिवेट भी कर सकते हैं सुबह सुबह कुछ बगुला नास्ता करने के लिए भी आये हैं गाइस और ज्यादा दूर नहीं है यहां से लगभग हाफ किलुमेटर जाना आयां को आगे देखिए यहां मैदान है मैदान को क्रोस करके एक नादी मिलेगा और नादी पार करने से ही दल्मोनी पहुंच तो गाइस में वापस जा रहा हूं घर मैं महां मिला मेरा मामा मामी लोग से मेरा भाई सब कोई से मिलके बहुत ही अच्छा लगा तो मैं आप लोगों को तो दिखा नहीं सकता था वहां पर नहीं तो अगर मैं बहुत दिन बात जा रहा हूं वहां पर और मैं केमरा पकड़ अगर दिखाऊंगा तो लोग दिक्यास होचेंगे इसलिए नहीं किया तो गाइस मैं जो रास्ता से आया वह रास्ता से वापस नहीं जा रहा हूं यह परपस लीजिए दुसरा रास्ता चुना में और मेरा टाइम भी नहीं है बहुत अड़ बाड़ी में भी हूं मेरा पहले लगया गया था आप काड़ दिया गया है यह भी सोसल फोरिश्ट्री है इनसान लोग की लगया है यहां पर देखें जितना भी यहां पर यह जो बोरा का अंदर में है सब पेड़ है यह सेट देखें वहां से चाब अगन शुरू होता है तो बहुत ही अच्छा यहां यहां पर फैकळ करने आ ये इंसन लोग करता है । उतरना पर रहियं। इसोगाइश देखें यहां से भी वहूती मास थे कर दो से यहां से देखें कुछ लोग कम कर लोए होट denied और यहां से भीव देखिए मैं यह रस्ता होके आया जो की जंगल है भीच में थोड़ा दूर के लिए तो गाइस अभी हमको यह नदी पार करके उधर जाना है तो मैं यह रस्ता से जाओंगा तो गाइस चलते हैं यहां देखिए इधर में भी आदमी लोग काम कर रहे हैं सुबा सुबा तो गाइस मैं घार चलता हूँ पहुत ही मज़ा आया सुबा सुबा बहुत दिन बात सुबा सुबा मैं राइडिंग कर रहा हूं साइकिल तो I hope आप आप लोग को बहुत ही मज़ा आया होगा मेरा साथ सुबा सुबा मॉर्निंग का टूर तो गाइस चलते है